हेलो एप्रिवन आपका स्वागत थी मेरे चैनल पे तो आप सोच रहे कि मैं किधर जा रही हूँ तो मैं जा रही हूँ पत्ना का हनुमान मंदिर जो बहुत ही प्रसीद मंदिर है तो यह देखे मैं वहाँ पहुच भी गई मेरे घर से 10-15 मिनट लगता है यहाँ आने के लिए और यह है पत्ना जक्सन तो यह बाहर वाला सीन है पत्ना जक्सन का और इसके पास में यह हनुमान मंदिर जो बहुत ही प्रसीद मंदिर है तो मैं पिछले बार भी एक वीडियो यहाँ का बनाई थी आरती का आपने देखा होगा तो मैं वहीं में आई हूँ नौमी की दिन तो आज के दिन हनुमान मंदिर में काफी भीड होता है तो यह देखे मैं रात को आई हूँ दीन में नहीं आई हूँ दीन में क्या होता है कि काफी लंबा लंबा लाइन रहता है मतलब 5-6 घंटा तो लाइन में लगता ही लगता है तो इसलिए मैं हमेशा पहले भी साधी के पहले रात को ही आती थी पापा के साथ तो इसलिए मैं अभी आई हूँ घर में सारा काम बगरा करके सारे 9-10 बजे निकली हूँ ताकि अच्छे तरह से दर्सन हो जाए और मुमू को लेकर नहीं आई मुमू को फीवर आ चुका था और हवा भी काफी तेज चाहरा था तो मैं उसे दवा और खाना खिला के वहां से निकली थी तो यहां पर प्रशाद ले लूँगी और यह अच्छा लड़ू रहता है नवैदम का लेकिन मेरे बच्चों को बेशन का लड़ू बहुत यह पसंद यह दाजा जंडा एक होता है तो यह देखे सब चला कर गये हैं यहां पर लेकिन वह खाली पेट आते हैं खाना खाने के बाद नहीं आने के रहता है इसलिए मौनिंग में काफी भीर रहता है जंडा चलाने वालों का तो यह देखे से मैं लाइन में लग गई और फटा- इज़े वहुशा फीलिंक भी होता है तो मैं हमेसा आती है तो सची कि आपको से अघ्वलिगे सोब्सक्राइब देख्राइब आचिजया थाल आपिजया राह plenty भाम आब आपिए पूसर को काि राह आपिजया आपिजया लाह्न ओॉप ओऊ याजरत के लोगा ॉच automated लापख़ कि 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 हुटם कि हुट खंद कि कि नख हमने गप अर्वाइं दों मियुद काओ मियुद Grade करे दो हमारी आद क्पैम को खीरी में तों नख जों हमारी आदब झाता है でफ पतला दो भार तो यह देखे फ्रेंज यहां पर मैं आकर यहां पर नाम कर लूँगी हनुमान जी को और इस तरह से जाकर पिर में सिंदुर लगा लूँगी वहां पर सिंदुर रखा रहता है तीका और शिंदुर लगाने के लिए सब लोग फिछे से आकर भी प्रनाम करते हैं ति काफ़ी छोड़े मंदिर भी वहां पर जो प्रणाम करने के लिए जाया जाता है तो यहां लोंगी से वहां पहो फोड़ा नियुक्त हैहां चले सबने हैं पूरे रोड पे मतलब बीर ही भीर था और जैसी राम का नारा गूंज रहा था और साथ ने काफी धाकिया निकला हुआ था डीजे वगरा के साथ जो राम थी तो हनुमान जी बनकी निकलते हैं काफी भीर भार था मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा तो अलन्या मुमू नही आए तो अफसोस लग रहा था लेकिन निक्टम की जरूर लेकरा होंगी दिखाने के लिए सब तो यह देखिए कितना बीर है सब लोग निकल रहे हैं यहां से और ट्रैफी भी बहुत जाम था यहां आने में टाइम भी काफी लगया और जाने में काफी टाम लगेगा तो य हेंडा वगरा यह जो दिख रहा है जो इसकी राम पर नारा गूंज रहा है तो बस यहां पर सब लोग आते हैं आप भगवान के प्रणाम करते हैं और सारे जगह पर गूंते हैं इस तरह से कर दो में प्रणाम घपाने करते हैं पर रहा हैं तो हैं कर दो । झाल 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 तो यह देखियो अब मैं जा रही हूँ घर पे तो रात काफी हो गया था तो 11 12 बजी गया था तो अब मैं जा रही हूँ घर पे तो बस मेरे घर से ज्यादा लंबा नहीं है दस पंद्रा मिनट लगता है और रास्ता भी ज्यादा मतब बीजी नहीं था मतब ट्रैफिव गड़ा कुछ भी नहीं था पटापट मैं घर पे पहुच भी जाओंगी तो यह दिकी मैं घर पे आ चुकी हूँ तो मुमू थोड़ा उदास थी कि भई मैं उसे लेकर नहीं गई थी तो नेक्स टाइम बिलकुल ले जाओंगी उसे तो प्रेंट्स मैं आ चुकी हूँ घर पे और आकर फ्रेश बगरा हो चुकी हूँ और अब जा रही हूँ खाना खाने के लिए तो नन्या मुमू खाना खा चुकी है मैं खाना बना कर गई थी रोटी सब्जी और ट्रफी बहुत जाम था और मंदिर में बहुत ही अच्छा लगा दर्सन बगरा भी बहुत ही अच्छे से हो गया इसलिए मैं रात को लेट से जाती हूँ जिसी दर्सन हो जाता है और दोनों का कल है स्कूल सुभा में ही स्कूल है दोनों का सारे पाट पर जोटना है तो देखे नन्या का भी यहां पर पढ़ाई चल रहा है तो उनका क्या रहा ठंडा गरम का जो मौसंग हो रहा है अप्रेल के महीने में तो कभी उसको फीवर आ जा रहा तो कभी ठीक भी रहती है तो कल हो सकता है मैं उसे स्कूल नहीं भी भेली तो बहुत थी उससे बुखार था दोपहर में तो अभी दबा बगरा खाके थोड़ा अराम की ह तो थीक है इसकी मुझे मंदिर नहीं ले गई थी तो रोव भी रही थी काफी तो फिर नेक्स टाइम जाओंगी मंगलवार को तो मुझे लेक के जाओंगी तब तक के लिए मैं वीडियो को एंड करती हूं फिर से मिलती हूं कुछ नहीं तो कुछ नए ब्लॉग में तब त